हेलो एवरीवन, मेरा नाम है दीपाली जैन। जैसा कि आप सभी को थंबनेल से पता लग रहा होगा, आज हम बात कर रहे हैं अपने थर्टी थर्ड लेक्चर की। तो बच्चे, आपको इससे पहले थर्टी टू लेक्चर्स मिल चुके हैं। सभी ने जो जो बच्चे नए नए जुड़ते हैं आ, हमारे कोर्सेज में या फिर हमारी ऐप पे या फिर डीके के डाउटनट के चैनल पे, तो आप सभी ने वो क्लासेस जो पहले की हुई हुई हैं वो सभी देखनी है और उन्हीं क्लासेस के अनुसार आपने अपने आप को इवेल्युएट करना है। जैसा कि मैं देख पा रही हूँ सभी बच्चे लाइव आ चुके हैं। बिल्कुल भाई, सभी को ईद की बहुत बहुत शुभकामनाएं और very good morning, good very, जो जैसे कनेक्ट होना चाहते हैं वो वैसे कनेक्ट हो सकते हैं। हम लोग बात कर रहे हैं आज थर्टी थर्ड लेक्चर की, तो इससे पहले आपको थर्टी टू लेक्चर्स मिल चुके हैं, वो भी आपने ध्यान से देखने हैं, ठीक है। तो फास्टली क्वेश्चंस करेंगे, अभी बहुत सभी क्वेश्चंस आपके मैं करवा चुकी हूं, तो क्वेश्चन फास्ट चलेंगे, ध्यान से क्वेश्चन रीड कीजिएगा। क्लास के एंड में आपको अपना स्कोर भी मुझे बताना है, ठीक है जी। ओके, चलो फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज की क्लास। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखेंगे। पहला question right of person with disability act से है। ये क्वेश्चन आपका जो मोदी ने नई आपकी जो बनाई है उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखेंगे और सभी बच्चे क्वेश्चन के आंसर देने का ट्राई करेंगे, ठीक है। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। देखिए, थोड़ा सा समझने वाला क्वेश्चन था। दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के अनुसार बौद्धिक क्रियाशीलता में सीमाबद्धता वाले व्यक्ति को संबोधित करने का उचित तरीका क्या होगा? जो आप पढ़ रहे हैं the right of person with disability act means जो मोदी जी के अभी अभी रिसेंट में इन्होंने दिव्यांगजन अधिकार बनाया था, उसके अंदर अगर मैं बात करूं आपके बौद्धिक क्रियाशीलता वाले जो विकार वाले जो बच्चे हैं उनको किस कैटेगरी में रखा गया था, तो एक्चुअल में उनको रखा गया था जिसे बौद्धिक क्षमता है, पर्सन विद इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी वाली कैटेगरी में इसको रखा गया था, ठीक है। देखिए, मेंटल रिटार्डेड अलग थे, इंटेलेक्चुअल हैंडीकैप की कोई कैटेगरी नहीं थी, मेंटली हैंडीकैप में इनको नहीं रखा गया, इनको रखा गया था जिसे बौद्धिक अक्षमता है उस कैटेगरी में इन बच्चों को रखा गया था, बौद्धिक क्रियाशीलता में सीमाबद्धता व्यक्ति, ठीक है, क्लियर होगा। चलो आगे बात करेंगे question number two on your screen, ध्यान से पढ़िए और फिर आप आंसर देंगे। क्वेश्चन आसान है और ये क्वेश्चन इंक्लूसिव एजुकेशन पे है, इंक्लूजन पे है। चलिए पढ़ लीजिए एक बार।
क्या कहा गया है? इनमें से कौन सी विधि समावेशन के अनुरूप नहीं है? क्या नहीं है? समावेशन के अनुरूप नहीं है। वो विधि आपने बतानी है, मतलब वो चीजें बतानी है जो कि समावेशन में नहीं आएगी, मतलब इंक्लूजन में नहीं आएगी। पढ़िए ऑप्शंस पढ़िए। चलिए डिस्कस करें फिर। आइए देखिए इनमें से कौन सी विधि समावेशन के अनुरूप नहीं आएगी, तो मतलब नहीं वाली बतानी है, ठीक है। पहला, विविधता को सराहना और महत्व देना, करेक्ट है। जो डाइवर्सिटी आपकी क्लास में उसको आपने सराहना है और कहीं ना कहीं आपने उसको महत्व भी देना है, ठीक है। दूसरा, सब बच्चों में स्वाभिमान और सीखने के लिए आत्मविश्वास बढ़ाना है, करेक्ट है। तीसरा, शारीरिक, सामाजिक और प्रवृत्ति संबंधी बाधाओं को दूर करना, जो बच्चों के अंदर फिजिकल, सोशल और एट्रीब्यूटनल जो बैरियर है ना, आप उसको दूर करें, मतलब जो उसके अंदर जो कठिनाइयां आ रही है बच्चों को पढ़ने में उसको आप दूर करें, करेक्ट है ये भी। और चौथा, श्रवण अक्षमता वाले बच्चों के लिए अलग विद्यालय, तो मैंने आपको कहा था किसी भी बच्चे के लिए, चाहे वो श्रवण बाधा का हो चाहे वो दृश्य बाधा हो, कभी भी सेपरेट स्कूल, अलग थलग नहीं किसी भी बच्चे को करना। तो अलग थलग जिस ऑप्शन मिलेगा आप उसे गलत करेंगे और गलत वाला ही आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ही इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। बिल्कुल सभी बच्चों का सही है बेटा, बहुत बढ़िया। चलो बात करेंगे question number three on your screen, पढ़ लीजिए एक बार, वेरी गुड। चलिए पढ़िए। ऐसा बच्चा है जो आंख नहीं मिला पाता, मैंने बताया था कौन सा बच्चा वो होता है जो कि सोशल कांटेक्ट नहीं कर पाता, जो कि समाज से रूबरू नहीं हो पाता, वो अपनी बात को व्यक्त नहीं कर पाता, उसको डर लगा रहता है। बताइए वो कौन सा बच्चा होता है जो आंखों से आंखें नहीं मिला पाता, जो अपनी बात को कहते टाइम डरता है, जिसको डर लगा रहता है।
बताएं। देखो, राजन अपनी ही दुनिया में खोया हुआ प्रतीत होता है, वह दूसरे लोगों से नेत्र संपर्क नहीं कर पाता। मतलब जो बच्चा है वो सोशल कांटेक्ट नहीं बना पाता है, वो सामाजिक अंतःक्रिया नहीं कर पाता है। ठीक है, आगे देखिए, और सारा दिन एक पंख के साथ अकेले खेलता रहता है। एक पंख है उसके पास, उसके साथ वो खेला खेलता ही रहता है। राजन का यह व्यवहार निम्न में से किस विकार की ओर संकेत करता है? मांसपेशियों में है, गुणज है, गति समन्वय है, या फिर वो बच्चा ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है, या फिर वो बच्चा ऑटिज्म का स्वलीनता विकार है। उसको स्वलीनता विकार वाला बच्चा अपने आप को व्यक्त नहीं कर, कर पाता, वो सोशल कांटेक्ट नहीं बना पाता, वो अपनी बात को बताने से हिचकता है, शर्माता है, घबराता है। तो ये ऑटिज्म का शिकार बच्चा है, ना कि उसके मांसपेशियों में उसको मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है, ना कि उसको मैथ से दिक्कत है, और ना ही उसके गति में समन्वय होने से उसको प्रॉब्लम है, डिस्पोजिया। तो ये भी नहीं है। ये क्या है? आप ऑप्शन नंबर सेकंड ठीक है, स्वलीनता विकार, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर। ठीक है, आ जाओ बात करते हैं question number fourth on your screen. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए, बिल्कुल भी गलती होने का चांस खत्म हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन है, सभी बच्चे ध्यान से पढ़ेंगे। देखो यहां पर है डिस्टोनिया। डिस्टोनिया मतलब होता है विमर्श नहीं कर पाता, एक्चुअल में क्या है, मसल डिसऑर्डर होता है। यह उत्साह वैकल्प है, जो बच्चा होता है उसको हेल्प की जरूरत होती है, वो कहीं ना कहीं घबराहट रहती है उसको, हेल्पलेसनेस, ठीक है, लगती है। क्या क्या लगती है? हेल्पलेसनेस। एक मिनट रुको, हेल्प लेसनेस मतलब उसको ना मदद की जरूरत है यार, वो हमेशा ना अकेलापन महसूस करता है। बट आप खुद देखेंगे यहाँ पर क्या लिखा है, विषय वस्तु को पढ़ते समय शब्दों को हटाने, उलट कर लिखने और बदल कर लिखने में कठिनाई महसूस करता है। तो पढ़ते टाइम पे पढ़ते टाइम पे आप सभी जानते हैं डिसकैलकुलिया होता है, सॉरी डिसलेक्सिया होता है, वाचन वैकल्प होता है, बच्चा पढ़ते टाइम पे दिक्कत कर रहा है, ठीक है। तो डिसलेक्सिया, टोनिया गणित में प्रॉब्लम नहीं है, डिस्फोरिया भी नहीं है। तो आंसर क्या हुआ? बहुत ही सिंपल सा हलवा सा क्वेश्चन था। ये क्या है? वाचन वैकल्प है, जो बच्चा है वो पढ़ नहीं पाता, रीडिंग डिसऑर्डर है, पठन विकार है, रीडिंग डिसऑर्डर है, करेक्ट है। चलो आगे बात करेंगे next question, question number fifth. ये भी यार बहुत ही हलवा, बहुत ही लड्डू क्वेश्चन है, एक बार पढ़ लो उसके बाद हलवा बना के जरूर खाओगे। जल्दी से पढ़ो, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है भाई, बहुत ही सिंपल, पढ़ लीजिए। देखो, किसी चीज के विषय में नूतन तथा असाधारण रूप से सोचना और समस्या के निदान के लिए अनोखे समाधान ढूंढने की क्षमता क्या कहलाती है? जब आप किसी भी चीज के बारे में सोचते हो और एक अलग से एक क्रिएटिव प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस को निकालते हो, उसको क्या कहा जाता है? आवेगशीलता, प्रतिवर्तनता, अति सक्रियता या फिर सृजनात्मकता। तो मैंने आपको बताया है सृजनात्मकता ही वो होता है जब आप किसी भी प्रॉब्लम के नए नए सॉल्यूशंस को निकालते हो। इंपल्सिविटी, रिवर्सिबिलिटी मतलब उल्टा, हाइपर एक्टिविटी मतलब अति क्रियाशील है। तो आंसर क्या आएगा? जब आप किसी भी प्रॉब्लम के नए नए सॉल्यूशन को, नवीन प्रॉब्लम के नवीन सॉल्यूशंस निकालते हो, उसको आप लोग बोलते हो क्रिएटिविटी। क्रिएटिविटी में हर चीज नई निकल के आती है, नई आइडियाज निकल के आते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्रिएटिविटी बिल्कुल ही सही है। वेरी गुड यार, बहुत बढ़िया। चलो बात करते हैं question number six on your screen, पढ़ लीजिए एक बार, बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस है, ध्यान से पढ़ेंगे तो गलती बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। चलो चलो शाबाश।
देखो, एक शिक्षक कुछ लिखित सामग्री का एवं सब्जियों और फलों की तस्वीरों का प्रयोग करते हुए अपने छात्रों से चर्चा करता है। विद्यार्थी इस परिचर्चा को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हुए पोषण का संप्रत्यय सीखते हैं। यह उपागम निम्न में से किस पर आधारित है? मतलब क्या कर रहा है, जो जो टीचर है वो बच्चे जो क्लासरूम की नॉलेज है उसको उसके पूर्व ज्ञान से, उसको उसके रियल लाइफ से भी जोड़ रहा है, बच्चों को खुद काम करने का मौका दे रहा है, बच्चे को डिबेट में, डिस्कशन में शामिल करने का मौका दे रहा है। तो आप बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? क्लासिकल कंडीशनिंग में भाई कंडीशनिंग है तो यहाँ पे किसी भी कंडीशनिंग की आ, किसी स्टिमुलस रिएक्शन की, किसी रिएक्शन स्टिमुलस की बात यहाँ पे नहीं है, ठीक है, किसी कुत्ते की यहाँ पे लार नहीं टपक रही, ठीक है। दूसरा पुनर्बलन, तो पुनर्बलन की बात भी, रीइंफोर्समेंट की बात बीएफ स्किनर वाले की भी नहीं है। क्रिया प्रसूत अनुकूलन अधिगम मतलब ऑपरेंट कंडीशनिंग की भी बात यहाँ पे नहीं है, दोनों की बात सेम होती है, दोनों की बात नहीं है। और बची कौन सी कि वो बच्चों की नॉलेज को कंस्ट्रक्शन करने में मदद करे। देखो एक टीचर है वो किसी टेक्स्ट को, किसी चीज को समझाने के लिए फ्रूट्स और वेजिटेबल मतलब सब्जियों और फलों की बात करके डिस्कशन करता है, उसके बाद बच्चों को उसके प्री, जो प्रीवियस नॉलेज है उससे नई नॉलेज को कनेक्ट करता है। और बताइए किस अप्रोच में आएगा, तो ये आएगा कि जो भी ज्ञान वो बच्चे को देना चाहता है वो बच्चे को खुद निर्माण करने का मौका देता है और डेली लाइफ से जोड़ता है। बहुत ही बढ़िया टीचर कहलाएगा ये, ठीक है। चलो बात करेंगे question number seventh on your screen, पढ़ लीजिए ऑल ऑफ यू। देखिए, सृजा को पूरे यकीन है कि वह गणित की आगामी परीक्षा में पिछली बार की तरह ही सफल हो, असफल होगी, असफल होगी मतलब वो सफल नहीं होगी, इसलिए उसने उस विषय में मेहनत करनी छोड़ दी है। वैसे भी उसकी शिक्षिका को उससे मंद अपेक्षाएं, जो शिक्षिका है ना उसको भी उससे अपेक्षाएं नहीं है। इससे आप सृजा के बारे में क्या अनुमान लगा सकते हैं? ठीक है, पहला, वह आलसी और बहाने बना रही है।
अधिगम असाध्यता का अनुभव करिए, मतलब हेल्पलेसनेस। मैंने बताया था ना कि मैंने आप, मैंने आपको बताया भी था, जो टीचर होती है वो कहीं ना कहीं बच्चे को सिखा नहीं पाती है, टीचर बच्चों से उम्मीदें नहीं रखती, तो कहीं ना कहीं बच्चे को ये लगता है कि यार मैं सीटेट पास कर ही नहीं पाऊंगा। तो इसको आप लोग बोलते हो लर्न्ड हेल्पलेसनेस, इसको आप लोग बोलते हो अधिगम असाध्यता, ठीक है, वो हो सकता है। तीसरा क्या लिखा है, वह पलायनवादी है, तो मतलब वो छुप रही है, वो प्रोजेक्शन कर रही है, वो वो चीजों से वो अपनी पढ़ने से छुप रही है। और चौथा, वह एक विवेकपूर्ण निर्णय लेने वाली विद्यार्थी, तो विवेकपूर्ण निर्णय कभी नहीं होता, कभी भी एक रैशनल डिसीजन नहीं होता कि आपकी अगर गलतियां हो रही है तो क्यों हो रही है आप जानो, ठीक है, आप हार नहीं मानोगे। जैसे सीटेट कितनी बार भी ना निकले, आपने हार नहीं मानी और आपने कोशिश करने की अगली बार निकले, भाई गलतियां हुई हैं तो कहां पे हुई हैं। लर्न्ड हेल्पलेस की सिचुएशन कभी भी नहीं आनी चाहिए लाइफ में, ठीक है, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ हो, चाहे वो आपकी प्रोफेशनल, चाहे वो आपकी अकेडमिक्स लाइफ हो, ठीक है। चलो बात करते हैं question number eighth on your screen. Abir ji आ गए हैं, अबीर जी को पढ़िए। चलो बहुत ही सिंपल है, बच्चों को काम करने का मौका दे रहे हैं। देखो, अबीर की कक्षा में बच्चे शिक्षक और सहपाठियों के साथ विविध प्रकार के चुनौतीपूर्ण क्रियाकलापों में भाग लेते हैं। मतलब जो बच्चे हैं, जो सहपाठी हैं, वो अलग-अलग चुनौतीपूर्ण क्रियाकलाप करते हैं, मतलब एक्टिविटी करते हैं, ठीक है, और मिलजुल कर ज्ञान का निर्माण भी करते हैं, मिलते जुलते हैं, मतलब आसपास में एक्टिविटीज के माध्यम से, ग्रुप फॉर्मेशन के माध्यम से अपने ज्ञान का निर्माण भी करते हैं। तो इस प्रकार की कक्षा को क्या कहलाओगे? व्यक्तिगत तो नहीं है क्योंकि ग्रुप में बच्चा पढ़ रहा है तो सामाजिक तो चलेगा। परंपरागत तो होती है जहां पे जो टीचर होती है सिर्फ वही बोलता है, बच्चा कुछ नहीं बोलता, तो ये भी गलत है। और बहुभाषीय तो अलग-अलग भाषाओं का इस्तेमाल करना यहाँ पे नहीं बताया गया है ना, तो ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ठीक है। सामाजिक संरचनावादी, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट, सोशल मतलब होता है भाई ग्रुप बन रहे हैं, जब ग्रुप बनेगा तो समाज से जुड़ेगा, सामाजिक होगा, तो ऑब्वियसली ग्रुप की बात है तो हमेशा सोशल आएगा। और जब नई नई चीजों के निर्माण की बात है तो जब नई चीजों का निर्माण होगा, क्योंकि आप जब इंटरेक्शन करोगे, समन्वय करोगे, तो हमेशा निर्माण होगा, नई चीजों की रचना होगी। तो यहाँ पे अगर रचनावाद होता संरचनावादी होता, निर्माणवादी होता तो बच्चे वो भी सही होता, ठीक है। तो चाहे रचनावादी हो, चाहे संरचनावादी हो, चाहे निर्माणवादी हो, बेटा सभी सही होगा। Social constructivist appropriately correct option है, ठीक है। इंडिविजुअल क्यों नहीं, क्योंकि अकेले नहीं है, ग्रुप में पढ़ रहे हो। परंपरागत मतलब पुरानी कक्षाएं हैं, और बहुभाषी मतलब अलग अलग लैंग्वेजेस से जुड़ने की बात है, तो वो भी नहीं होगा। आ जाओ बात करेंगे question number ninth on your screen, एक बार पढ़िए और आंसर देने की सभी बच्चे कोशिश करेंगे। एनईपी 2020 से क्वेश्चन है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से क्वेश्चन है, पढ़ लीजिए। चलिए देखिए, निम्न में से कौन सी शिक्षा शास्त्रीय रणनीति शिक्षा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 द्वारा प्रस्तावित है? मतलब एनईपी 2020 ने इन चारों ऑप्शंस में से किस ऑप्शन की बात की है, ठीक है। पहला, अन्वेषण आधारित अधिगम, बिल्कुल वो कहती है कि बच्चों को खोज के माध्यम से, बच्चों को अन्वेषण के माध्यम से खुद शिक्षा ग्रहण करने का मौका दो, करेक्ट है। तीसरा, कथावाचन आधारित शिक्षा शास्त्र, मतलब आप जो भी कॉन्सेप्ट बच्चे को पढ़ाएं स्टोरी टेलिंग के माध्यम से आप बच्चे को वो कॉन्सेप्ट सिखाते हैं, करेक्ट है। ये भी डायरेक्ट ना सिखा के आप स्टोरीज के माध्यम से बताएं और एग्जाम्पल्स के माध्यम से बताएं, क्योंकि इंडक्टिव मेथड को हर एक एनसीईआरटी फॉलो करती है, एनसीईआरटी आगमन विधि को फॉलो करती है, जिसमें एग्जाम्पल से स्टोरीज के माध्यम से आपको रूल्स तक लेके जाया जाता है, तो ये भी करेक्ट हुआ। ती-, तीसरा, वेधन तथा बार बार अभ्यास, रोट लर्निंग तो कभी भी सही नहीं हो सकता, रटने की बात है, जब ड्रिलिंग की बात होगी बार बार प्रैक्टिस की बात होगी, ठीक है। और चौथा है डिस्कशन, चर्चा तो बहुत जरूरी है, जब चर्चा होगा तो सामाजिक अंतःक्रिया होगी, बच्चा समाज से जुड़ेगा, और जब समाज से जुड़ता है तो आप ये मान के चलिए बच्चा हमेशा कुछ ना कुछ सीखेगा। तो पहला, दूसरा और चौथा ऑप्शन सही है, और ये मिल रहा है आपको ऑप्शन नंबर 2 में, और ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल सही है, पहला, दूसरा और चौथा, ठीक है, बिल्कुल डाउट नहीं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है यार, ठीक है। आ जाओ बात करते हैं question number tenth on your screen. अच्छा क्वेश्चन है इस पेपर का, बच्चे ध्यान से पढ़ेंगे। और आपको ये लग रहा है बातचीत नहीं कर रहे, बिल्कुल बातचीत कम करें, बट हाँ पढ़ाई में ध्यान लगाओगे तो बातचीत करने का, चाहे वो क्लास आपकी लाइव हो रिकॉर्डेड हो, पर ध्यान कॉन्सेप्ट पे देना है आपने यार, ठीक है। आप सभी के लिए क्लासेस दी जाती हैं तो ध्यान सिर्फ कॉन्सेप्ट पे दो, सीखो और बार-बार उन चीजों को प्रैक्टिस करते रहो। और ये क्वेश्चन अच्छा है, पढ़ोगे तभी समझ पाओगे, पढ़िए।
चलिए पढ़िए एवरीवन। देखिए किसी समस्या के समाधान तक पहुँचने के लिए मिलती जुलती समस्याओं को उद्धृत करना क्या कहलाता है? जब आप किसी भी समस्या के समाधान पे पहुँचने के लिए आप उसकी मिलती जुलती समस्या से ही उसका समाधान निकालते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे लिखा हो टू फोर सिक्स तो आप बता दो कि अगला होगा आठ। तो मिलती जुलती समस्याओं से आप उन समस्या का समाधान निकालते हो, उसको क्या कहा जाता है? तो उसको आप कहते हो अनुरूपता, उसको आप कहते हो एनालॉगी। जब आप रीजनिंग करते हो, जब आप तर्कशील ज्ञान करते हो, तब आप सीरीज पढ़ते हो। सीरीज में क्या होता है, मिलता जुलता ज्ञान होता है और आपको एक सॉल्यूशन पे पहुँचना होता है, उसको आप बोलते हो एनालॉगी। ठीक है, तो निगम परीक्षण नहीं है, स्मृति कुछ नहीं है, साधन भी नहीं है। ठीक है, हाइपोथेसिस मतलब होता है पहले से परिकल्पनाएँ बना, बना लेना किसी भी टेस्ट को लेके। मिनेमोनिक्स मतलब होता है जब आप रटते हो चीजों को, याद करते हो, स्मृति में बिठाते हो। स्मृति के लिए मतलब विधियाँ होती है मिनेमोनिक्स, ये आप लैंग्वेज में पढ़ोगे। और मीन्स एंड एनालिसिस मतलब आपने विश्लेषण किया है किसी साधन लक्ष्य पे पहुँचने के लिए। ठीक है, तो पहला ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, अनुरूपता इसका करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है जी, क्लियर होगा। आ जाओ जी, बात करते हैं question number eleventh on your screen. Concept mapping पे क्वेश्चन है। किस पे क्वेश्चन है? कॉन्सेप्ट मैपिंग पे। मैंने आपको सिखाया था ना संकल्पना मानचित्र क्या होता है। हाँ जी, कॉन्सेप्ट मैपिंग मैंने आपको बताया हुआ है। हाँ जी, कॉन्सेप्ट मैपिंग बताया हुआ है ना। देखिए, संकल्पना मानचित्रण नए संप्रत्यों की समझ को किस प्रकार सुसाध्य करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने बताया था आपको एनिमल्स बच्चों को सिखाना और पशु सिखाना, तो आप इस तरीके से अलग अलग फॉर्मेट से डायग्राम के मदद से आप वो चीजें बच्चों को पहले से ही समरी में बता देते हो। ठीक है, पहला, जानकारी को संश्लेषित और सुव्यवस्थित करना। जो जानकारी होती है उसको आप संश्लेषित करते हो, मतलब छोटे से छोटे चीजों में उसको बांट के ऑर्गेनाइज करके बच्चों को बताते हो, ये करेक्ट होता है। उप संप्रत्यय को हटाकर, तो उप संप्रत्यय मतलब जो आप बताना चाहते हो उसके अंदर जो कॉन्सेप्ट है उसको हटा के बताते हो, तो ऐसा कुछ नहीं होता। जानकारी को सामाजिक संदर्भ से पृथक रखते हो, मतलब जो भी आप जानकारी बच्चे को दे रहे हो उसको आप कनेक्ट नहीं कर पाते, तो आप कनेक्ट करते हो। अगर आप एनिमल्स के बारे में बता रहे हो तो आप एनिमल्स के अंदर क्या क्या है, उसमें क्या क्या पढ़ेंगे, हर चीज आप बताते हो, एक्सप्लेन करते हो इसमें। और चौथा, प्रत्यय स्मरण पर अधिक बल देकर, तो आप रटवाने पर, रिकॉलिंग पर बल देते हो, ऐसा कुछ नहीं होता। कॉन्सेप्ट मैपिंग की सबसे अच्छी बात क्या होती है कि आप जो भी कॉन्सेप्ट बच्चों को पढ़ाना चाहते हो उससे पहले आप उसको एक समरी वाइज वे में ऑर्गेनाइज करके आप दे देते हो, ताकि बच्चों का एक माइंडसेट तैयार है कि आज हमने क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। और वो इंटरेस्ट भी लेगा, माइंडसेट भी तैयार कर लेगा और फिर जो सम, समझेगा उसमें वो इंटरेस्ट भी लेगा, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है, जानकारी को संश्लेषित और सुव्यवस्थित करना, ठीक है। चलो बात करेंगे question number twelfth on your screen. Errors पे क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए। बच्चों द्वारा अधिगम प्रक्रिया के दौरान गलतियां होती है ना, उस पे क्वेश्चन है, पढ़िए, ठीक है, पढ़िए पढ़िए पढ़िए। हाँ बिल्कुल, एरर्स हो रहे हैं, गलतियां हो रही हैं, है ना। देखो, बच्चों द्वारा अधिगम प्रक्रिया के दौरान की जाने वाली त्रुटियां किस ओर संकेत कर, जो बच्चे गलतियां करते हैं ये किस ओर संकेत करती है। पहला, अधिक वेदन और अभ्यास की आवश्यकता है। जो बच्चे हैं उनको और पढ़ने की जरूरत है, बच्चों को और ड्रिलिंग की जरूरत है, तो ऐसा कुछ नहीं है। गलतियां हैं कि वो वही सीख रहा है, ये बात होती है गलतियों का होना। दूसरा, अधिगम के लिए स्थिर संज्ञानात्मक अयोग्यता की बच्चों में योग्यता ही नहीं है, बहुत गलत है ये तो। तीसरा, बच्चों और वयस्कों के चिंतन में गुणात्मक भिन्नता है। जो बच्चे हैं और जो एडल्ट है उनके जो चिंतन है उसमें कहीं ना कहीं गुणात्मक भिन्नता है, तो अलग-अलग बच्चा अलग-अलग तरीके से सीखता है, ये भी करेक्ट है। और चौथा, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास पर अनुवांशिकता का प्रभाव। तो यहाँ पे अनुवांशिकता की बात कहाँ से आ गई? तो इसका मतलब यह है कि अगर बच्चे गलतियां करता है, अगर उसका जो दूसरा बड़ा, मतलब उससे बड़ा जो गलती करेगा, उनके दोनों ही गलतियों करने में फर्क होता है। ऐसा होता है, आप गलती कुछ और करोगे, मैं कुछ और करूंगी, आपकी मदर कुछ और करेगी, आपके फादर कुछ और करेंगे। तो जो बच्चा और जो एडल्ट होता है उसकी जो गलतियां होती है उनमें अलग-अलग गलतियां रहती है। करेक्ट है यार, ये तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। Qualitative difference in children thinking as compare to adult, ठीक है। एडल्ट में मतलब फॉर फॉर एग्जांपल आपके और मेरी थिंकिंग में बहुत फर्क रहेगा, हमारी गलतियों में भी फर्क रहेगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं question number thirteen on your screen, पढ़ लीजिए एक बार।
चलिए चलिए पढ़िए। देखिए क्या क्या लिखा है, बहुत सिंपल है, ध्यान से पढ़ना। एक अध्यापिका में यह योग्यता होना बहुत जरूरी है कि वह खुद को विद्यार्थियों के स्थान पर रखकर यह महसूस कर सके कि वो क्या महसूस कर रहे हैं। यह योग्यता क्या कहलाती है। मतलब जो टीचर होती है वो बच्चों के स्थान पर, मतलब बच्चों की जगह पे, बच्चों की प्लेस पे अपने आप को रख के देखे कि अगर मैं बच्चा होती तो मुझे कैसा लगता। इस चीज को क्या कहा जाता है? इस चीज को कहा जाता है हर्ट टू हर्ट कनेक्शन, और इस चीज को कहा जाता है तदानुभूति। देखो सहानुभूति मतलब होता है किसी के लिए दया की भावना, उदासीनता मतलब किसी के लिए उदास होना, ग्लानि मतलब किसी से हेट्रेड दिखाना, ग्लानि करना, ठीक है, गिल्ट रखना, अपैथी सिंपैथी नहीं होता, इसको आप बोलते हो एम्पैथी। एम्पैथी निकला है किससे? इमोशनल टच से। किसने निकला है? इमोशनल, दोनों में ई आता है, ठीक है, इमोशनल टच से निकला है। मतलब क्या होता है कि बच्चों के साथ आपका इमोशनल टच होना जरूरी है। अगर आप बीमार होते हैं तो बच्चा भी दुखी होता है कि मैम क्यों नहीं आ रही, मैम क्यों बीमार हो रही है। तो आप भी बच्चों की जगह पे खुद को रख के देखिए कि अगर मैं बच्चा अगर मैं होती तो मैं उस तरीके से पढ़ती। तभी यहाँ पर हम बाइलिंगुअल चलाते हैं और बाइलिंगुअल कंटेंट देके, बाइलिंगुअल क्वेश्चन देके, बाइलिंगुअल ही मैं समझाती हूँ, ताकि जो बच्चे मेरे हिंदी वाले वो हिंदी में समझे, जो इंग्लिश वाले वो इंग्लिश में समझे, ठीक है, क्लियर है। तो इसके लिए एम्पैथी ठीक है। सिंपैथी मतलब होता है किसी के लिए सहानुभूति दिखाना, तो क्यों क्यों दिखाने सहानुभूति? एम्पैथी मतलब क्या है, आप इमोशनल टच के साथ बच्चे को समझ रहे हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं question number fourteen on your screen, पढ़ लीजिए, ये भी बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। चलिए चलिए देखिए एक ऐसी स्थिति जहां परिणाम अनिश्चित होता है, जो जो परिणाम है वो निश्चित नहीं है, लेकिन ध्यान असफलता पर हो तब बच्चे को डैश भाव महसूस होता है। मतलब आपका जो परिणाम है वो आया नहीं है, आपका जो रिजल्ट है वो आया नहीं है, तो आपको बहुत घबराहट होती है, बहुत ही घबराहट हो रही है कि यार मेरा रिजल्ट क्या होगा, भगवान प्लीज भगवान प्लीज मुझे पास कर देना। ये क्यों होता है, ये किस सिचुएशन को आप बोलते हो? क्या आप बोर हो रहे होते हो, क्या आपको डर लग रहा होता है, या फिर आपको शर्म नहीं, आपको चिंता हो रही होती है कि जो रिजल्ट है वो कैसा आएगा, क्या मेरा CTET क्लियर होगा, क्या मेरा D triple S B clear होगा, क्या मेरा KVS क्लियर होगा। तो ये चिंता होती है, ये दुश्चिंता एंग्जाइटी को कहते हैं। किसको कहते हैं? एंग्जाइटी। मैंने कहा है एंग्जाइटी को उबारने के लिए गहरी सांस लो और फिर बोलो भाई जय भगवान जी, मेरा जो भी होगा अच्छा होगा, है ना। तो वही होता है। देखो एक ऐसी स्थिति में जहां परिणाम अनिश्चित होता है, जो परिणाम अभी तक आया नहीं है वो निश्चित नहीं है, लेकिन ध्यान असफलता पर हो तब बच्चे को डैश महसूस होता है, तो बच्चे को दुश्चिंता एंग्जाइटी फील होती है। ठीक है, चलो जी लास्ट क्वेश्चन पढ़ो आज का और फिर क्लास को अपनी फिनिश करेंगे। चलो पढ़ो fifteenth question on your screen. चलिए पढ़िए पढ़िए पढ़िए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है भाई, बहुत ही सिंपल। निम्न में से कौन सी तकनीक अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की गुणवत्ता को नहीं बढ़ाएगी? नहीं वाला ऑप्शन है। जब आप पढ़ा रहे हो तो पढ़ाने को कौन सी चीज नहीं बढ़ाएगी? पहला, जानकारी को प्रस्तुत करने के विविध तरीके की, जो आप जानकारी को प्रस्तुत करने के अलग अलग तरीके दोगे बढ़ाएगी उसको तो। दूसरा, अपना कर्मतों को व्यक्तिगत अभिव्यक्त करने के लिए विविध विकल्प देके, जो आप एक्सप्रेस कर रहे हो उसके आप अलग अलग से विकल्प दोगे। तीसरा, अधिगम के आकलन हेतु विविध तरीके लगाकर कि अलग अलग तरीके अपनाओगे बच्चे को सिखाने के लिए, ये भी करेक्ट है। चौथा, बच्चों को विविध तरीकों से नामीकरण आ गया, देखो लेबलिंग करोगे, जैसे तू तू पढ़ नहीं पाता तो तेरे तो बस की नहीं है, मतलब बच्चों को लेबलिंग करना गलत है, बच्चों को लेबलिंग नहीं करें, जो उसका नाम है ना भाई वही नाम से पुकारो, रानी शीला पीला ये कुछ कुछ नहीं बोलना आपने भाई, खुशबू नाम है, प्रियंका नाम है, बीहू बुआ नाम है, यही नाम से आपने बच्चे को पुकारना है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ गलत है और गलत वाला ही पूछा गया है, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर ठीक होगा क्योंकि गलत वाला पूछा इसलिए नहीं वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए फिर बात करेंगे अपने स्कोर्स की। उम्मीद करते हैं बच्चे आपके स्कोर भी अच्छा होगा आप सभी की तरह। एंड ईद की बहुत बहुत शुभकामनाएं। उम्मीद करती हूँ आपको आज की क्लास पसंद आएगी। हाँ, हमने कम बात की है, मैं समझ रही हूँ और आप लोग भी समझ रहे होंगे, तो कोई बात नहीं, चलता है कभी कभार यार, पढ़ना ज़रूरी है तो पढ़ना ही मेन प्रायोरिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो गुस्सा नहीं होना है, प्यार से क्लासेस को लेते रहना है। जो ऑफलाइन ले रहे हैं उनको भी hi hello, good afternoon, good evening, good night, ऐसे ही मिलते रहेंगे, क्लासेस लेते रहेंगे। आज की क्लास के लिए इतना ही करते हैं बच्चे, मिलेंगे आपसे कल लाइव सेशन में टेन थर्टी। तब तक thank you everyone for watching the class, bye bye, take care.